क्या आप भी online earning करना चाहते हैं क्या आप एक student है और part time कोई online skills सीख के उससे dollars कमाना चाहते हैं क्या आप एक housewife है और खर की चार दिवारी में रहते हैं अपने मिया किशाना बशाना contribute करना चाहते हैं घर के खर्चे मैनेज करने में तो इसके लिए बेखतरीन तरीका यह होता है कि आपको इस skill सीख लें बेखतरीन skill जो कि मैं लोगों को recommend करता हूँ वो यह है कि Amazon पे product कैसे बेची जाती है अगर आप इस skill सीख लेते हैं तो इसका आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होगा औरेडी इस पे free videos free courses YouTube पे पढ़ें आप अभी जाएं हमारे channel पे जाके free of cost learn कर अब हमारा pain training भी होती है लेकिन वो सबको में recommend नहीं करता है मैं कहता हूँ कि भाई पहले free सीखो उसी से काम करना शुरू करो अगर आपको लगे तो फिर आप पे ट्रेनिंग की तरफ आ सकते हो Amazon पे काम करते हैं सबसे बड़ा मसला जो लोगों को दरपेश होता है वो यह होता है कि भाई product क्या बेचे मतलब उन्हें product hunting नहीं करनी आ रही होती है अब इसके लिए बहुत सारे टूल्स होते हैं वैसे तो मैं manual product hunting recommend करता हूँ कि आप उसके through products निकाले लेकिन बहुत सारे ल जिसका नाम है seller surprise इसकी website भी मुझूद है और इसकी application भी मुझूद है जो के web extension जिसको आप कह सकते हैं उसके थ्रूभी आप इससे products निकाल सकते हैं कैसे करना है निटे description में लिंक है अभी आप website पर चले जो जांके free अपना account बनाओ और बहुत सारे features तो इसके free हैं लेकिन tension क अभी बात नहीं है आप कहेंगे कि सर हमें एक बात चीज़ें करके दिखाते हैं तो कोई मसला नहीं है अभी हम screen की तरफ चलेंगे और मैं आपको पूरा एक overview दूँगा कि seller surprise को यूज करते हुए कैसे आप एक काम्या product ठोन सकते हैं और Amazon पे उसको बेज सकते हैं screen पे और इ साइन अप की चुँके और डी मैं साइन अप कर चुका हूँ पिछली वीडियो में मैं और डी आपको दिखा चुका हूँ तो आप इसे साइन इन कर लीजेगा अपने Google के साथ साइन इन बिलकुल फ्री है कोई भी चार्जिस नहीं है और इसके लावा एक और चीज भी मैं आपको बता हूँ जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह एक ऐसा टूल है जिसमें आप दो लोग भी शेयर करके इसे यूज कर सकते हैं और इसमें चाइडल अकाउंट की ऑप्शन भी यहां पर आती है आप चाइडल अकाउंट पर आएं यहां पर क्लिक करें तो यहां पर दो लोग मिलके अगर इस टूल को इस वेबसेट को यूज करना जाते हैं तो वो शेयर कर सकते हैं दूसरी बात मैंने आपको बताई थी किस प्रेटफॉम की सबसे बात है कि हर स्टेप पर आपको खुद गाइड करता है आप इसका टूरियल देख लेंगे चाइडल अकाउ अनुवल में इनके सारे पेड चार्जी जो कि आप यहां पर देख सकते हैं सारी डिटेल लिकिक लिए लेकिन अगर अगर फरी यूज करना चाहते हैं तो आप मंथरी पे आके इसका फरी वाला पार्ट है आप वह भी यहां पर आकर यूज कर सकते हैं अपको उतने परक्स पर टूल्स लेते थे अब आपको सारे टूल्स लेने की ज़ूरत नहीं है क्योंकि अब मैं अगर इस टूल के ओपर क्लिक करता हूँ है तो आप यहाँ देख सकते हो कि मुझे क्या-क्या आप्शन दे रहा है Hang प्रॉडख यहाँ ये वर्य की अबर में ऑक चे अपार मी आईडर के अस ग्लूबल ब्रान डेटाबेस को आप निकाल सकते हम तिक है उसके बाद यह जो my product list है इसके बारे में आप जान सकते हैं listing optimization की तरफ अगर मैं आओं तो यहां पर आप अपने ads के बारे में जान सकते हैं जो कि आप Amazon के platform भी जान सकते हैं लेकिन यहां पर थोड़ा सा मजीद elaborate और असान किया गया है keyword की distribution के बारे में जान सकते हैं related product जो भी product आप बेच रहे हैं उस related जो products हैं आप उनके बारे में research कर सकते हैं keyword explorer आपने कोई एक keyword इसको देना है उसके बाद यह आपको बताएगा कि keyword कैसे explore करने हैं अभी मैं आपको एक overview दे रहा हूँ इसके बाद हम हर किसी के ओपर जा के भी हम इसको मजीद explore भी कर लेंगा मैं आपको बताऊंगा कि आपको किसी भी training की दुरूरत नहीं है इस tool को use करने के लिए आप खुद कैसे कर सकते हैं ठीक है जी review analysis कर सकते है product tracker keyword tracker storefront tracker ठीक है आप ने किसी competitor का storefront track करना है आप यहां से कर सकते हो कौन-कौन सी products बेच रहा है कितनी sale है कितने अरसे से बेच रहा है बड़ा कमाल all-in-one है जैसे मैं नहीं बतारे हैं इसके बहुत सरे tools free भी हैं उनके आगे green में free free भी लिखा रहा है listing builder है sales estimator है keep our alternative है मतलब history जान सकते हैं आप अपने product की यह मैंने click कर दिया लेकिन हम बाद में आते हैं इसके उपर पहले हम जो देख रहे थे हम उनी को ही देखते हैं ठीक है profitability calculator जो कि हम Amazon revenue calculator से निकालते हैं फिर Google पर trends देख सकते हैं कि आप जो भी product launch करने लगे Amazon पे गूगल उसके बारे में क्या कह रहा है लोग कितना आके उसको search करते हैं फिर URL builder अगर आपको याद हो तो हम क्या करते थे हम honest reviews लेने के लिए जब social media को पे अपने ads चलाते हैं और वहां पे जाहरी बात है कोई URL जिसको हम super URL कहते थे वह build करते थे तारके Amazon को यह लगे के भाई हमारा जो audience है वो special कोई keyword research keyword पे search करके आया keyword type करके है तो उसके लिए हम एक URL build करते थे वह भी आप यहां से आके यह काम ले सकते हैं फिर आप keyword mining कर सकते हैं मतलब keyword hunting आपकी product से related जितने keywords हैं वह निकाल सकते हैं यह जान सकते हैं किन-किन keywords पर rank कर रहा है कितने keywords अगर आप भी rank होना चाहते तो आपको कितना sales शो करनी पड़ेगी traffic का comparison हो सकता है कि किस keyword पर कितनी ट्राफिक आ रही है जिसको आप search volume भी कह सकते है reverse multiple lessons यह तो आगया न आप एक competitor को कर रहे हो आप multiple competitors को भी एक टाइम पर compare कर सकते हैं keyword checker में आ जाता है keywords के बारे में आ जाता है और my keyword list आ जाती है यहां से keyword list निकालके आप listing builder पे यह listing optimization पे जाके भी अपनी list generate कर सकते हैं ठीक है जी यह तो यहां पर आगया आपका web based अगर मैं extension based पे हूँ तो यहां पर आपके इसकी extension भी आप download कर सकते हैं और extension download करने का आपको फाइदा यह होता है कि बहुत सारा काम आप Amazon के platform पे ही जाके कर सकते हैं आपको इसके web version पे आने की जरूरत नहीं पड़ती ठीक है चलें जी अब हम क्या करते हैं हम बारी बारी किसी एक चीज़ को पकड़ लेते हैं और उसमें काम करना start करते हैं अब यहां पर थे रिवर्स एसन पे आते हैं अब यह रिवर्स एसन आ गया ठीक है सबसे पहले तो आप यहां से marketplace करेंगे जिस भी marketplace के अंदर आप काम कर रहे हैं अच्छा इसमें पहले ज्यादा marketplace नहीं थी लेकिन वक्त के साथ इसमें एड होती जा रही है और जो भी missing रहे हैं वह भी hopefully बड़ी जल्दी इसमें एड हो जाएंगी ठीक है फिर आप रिवर्स एसन में डेटा लेना चाहते हैं अपने कंपेटर का वह कितने साल का लेना चा तो यहां से आकर आप इसका सेंट है रसकते हैं अच्छा उसके बाद जब आपने यहां से कौपी कर लिया तो अगला अपने काम क्या करना है अपने हम ने से कौपी की त करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने सारा उनहीं का डैटाबेस लेकर आ गया ठीक है भाकी यहां पर इसकी डीटेल्स है आप बारी बारी इन सब को रीड कर सकते हैं जान सकते हैं और अगर आपको समझ नहीं आरी के टूल कैसे यूज करना रिवर्ट सेशन का तो बहुत यहां पर टूरियल्स मुझूद है टूरियल वीडियो मड़ी है आप लिवर्ट सेशन की टूरियल वीडियो देखें यह आपको डीटेल में बता देंगे एक साथ मिनिट की वीडियो है इस साथ मिनिट के अंदर आपको यह सब कुछ यूज करना सिखा देगा फिर भी कोई प्राबलम होती है आप कमेंट सेक्शन में पूछ लिएगा मैं उस स्पेशल टूल के बारे में सेपरेड वीडियो बना दूगा ठीक है जी फिर इसी तरह हम ट्राफिक कंपारिजन पर आ जाते हैं जी ट्राफिक कंपारिजन को देख लेते हैं यहां पर भी आप यहां से ल लिस्ट के अंदर टूल्स का इजा रहा है जब हमने इसकी फर्स्ट वीडियो बनाई थी ना तो इतने ज्यादा इसके फीचर नहीं थे बहुत थोड़े थे लेकिन आने वाले टाइम के साथ इसके फीचर बढ़ते जा रहे हैं मैं माई कीवर्ड लिस्ट के अंदर अगर आ आ जाएगा समझाने का मतलब यह है कि भाई यह कोई इतना बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है जिसको ले कि आप परिशान होंके पता नहीं इस टूल को सीखने के लिए में कोई कोर्स करना पड़ेगा नहीं हर टूल के साथ हर यहां पर इसके साथ उन्होंने एक वीडियो द पाकिस के और भी फीचर्स हैं आप वो देख सकते हैं अगर आपको लगता है कि किसी हमें स्पैशल फीचर पे सेपरेट वीडियो बनानी चाहिए तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं उमीद है आज की वीडियो के आपके लिए काफे फाइदा मुझी हो झाय आपब दिट्सि कि भी मुझे कर वीडियो क के टाय कि पराइदा मुझे करें लिए भी काफे बनानी चाहिए, छ connecting करें तो रचंशन मुझे तो हूं कि को।